आज हम जानेंगे Fiber का क्या मतलब होता है। Fiber रेशा, तंतु, रेशम, तंत्रिका, प्रकृति, धागा, तार जैसे शब्दों का प्रयोग हम कर सकते हैं। Fiber किसी प्राकृतिक या कृत्रिम पदार्थों के बने पतले तंतु को कहते हैं। यह ऊन, कपास, कागज़, पेड़ों की छाल, पॉलिस्टर और कई अन्य सामग्रियों के हो सकते हैं। आमतौर पर पतले तंतु को ही रेशा कहा जाता है। Fiber का प्रयोग किसी भी वाक्य में कैसे करेंगे, आइए जानते हैं। The modern day diet has too little fibre in it. आधुनिक समय के आहार में बहुत कम Fiber होता है। Fiber का प्रयोग करके एक और सेंटेंस आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आज की वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद।